देखिए ये एनसीईआरटी का ट्वेंटियथ क्वेश्चन है और आरडी का example 17 है। ये पीएन लिखा हुआ है ten to power two n minus one और ये प्लस वन, ये पावर में है पूरा, इज डिविजिबल बाई 11। बताना है ये 11 से डिवाइड हो जाएगा पूरा पूरा, एन की चाहे जो वैल्यू रखो, ये जो भी आएगा 11 से डिवाइड हो जाएगा। तो स्टेप 1 क्या करते हैं, जैसा कि हम करते आए हैं, for n is equal to one, one पे चेक करते हैं कि ये 11 से डिवाइड हो रहा है कि नहीं हो रहा है। चलिए, तो ये क्या हो जाएगा, P one is equal to ten to power two into one minus one plus one, तो ten to power two minus one हो जाएगा वन प्लस वन, देखो 11 आ गया। और ये इज डिविजिबल बाई 11 है कि नहीं है, इज डिविजिबल बाई 11, यानी कि एन इज इक्वल 1 के लिए ये 11 से डिविजिबल है। ठीक है, ये तो प्रूफ हो गया। स्टेप 2 में क्या करेंगे, हमने कहा कि for n is equal to k ये डिविजिबल है, कर देते हैं, तो यानी ये क्या हो जाएगा, ten to power two k minus one plus one, ये 11 से डिविजिबल है का मतलब क्या होता है, जो भी इसका रिजल्ट आएगा वो 11 का मल्टीपल होगा ना, 11 इंटू वन, 11 इंटू टू, कुछ ऐसे ही तो आएगा। तो इसको हमने क्या मान लिया, 11 लैम्डा। अब ध्यान रखिए, जब n को k प्लस वन लिखेंगे तो हमको ये रिजल्ट चाहिए कहीं ना कहीं से, और ये रिजल्ट जब आएगा तो हम क्या लिखेंगे, 11 लैम्डा, क्योंकि हमको इसको यूज़ करना पड़ेगा ना। तो for n is equal to k plus one देखिए क्या करेंगे, for n is equal to k plus one, step 3, ये स्टेप 2 था, स्टेप 3, स्टेप का नाम लिखो ना लिखो, स्टेप ऐसे तो, तो मैं लिखवा रहा हूँ, आप चाहो तो लिखो चाहो ना लिखो। For n is equal to k plus one, अब देखो लिखो यहाँ पर p k plus one is equal to, वो तो नाम है इसका, टेन टू पावर टू, एन को लिखा हमने k plus one minus one plus one. ध्यान से समझिएगा, हमको ये चीज़ कहीं से अलग करनी होगी, ठीक है। अभी कुछ क्वेश्चन आएंगे जब अलग नहीं हो पाएगा तो उसका भी एक, उसकी एक विधा है, उसका एक मेथड है। इसको खोलो तो ये ten to power two k plus two minus one आएगा, कोई दिक्कत? देखो हम अगर इसको करें ten to power two k plus two k minus one अलग कर दें, और जो और प्लस टेन टू पावर टू अलग कर दें, इन टू में आएगा, सॉरी कर सकते हैं ना, इसको हम ऐसा लिख सकते हैं इतने को ten to power two k minus one अलग इंटू टेन पावर टू अलग। जरा ध्यान करिए एक्सपोनेंशियल की प्रॉपर्टी, अगर बेस इक्वल होता है तो ये पावर ऐड हो जाती है, तो ये बेस इक्वल है, मल्टीप्लाई में दोनों लिखे हैं, पावर ऐड करोगे यही तो आंसर आएगा ना। हमने इसको अलग कर दिया और प्लस वन आ गया, ठीक है। अब इस रिजल्ट को दिमाग में रखिएगा, देखो हमारी रिक्वायरमेंट क्या है कि भैया ten to power two k minus one चाहिए, उसके साथ ये हंड्रेड नहीं चाहिए, वन चाहिए। तो इस ये हंड्रेड लिखा है ना, तो अगर हम चाहें तो ten to power two k minus one जो हंड्रेड है इसको वन प्लस नाइन्टी नाइन कर दें, कोई दिक्कत? हमको इसके साथ वन चाहिए ना, तो हंड्रेड को दो भागों में ब्रेक कर दिया, वन अलग कर दिया और नाइन्टी नाइन अलग कर दिया और प्लस वन, ब्रैकेट खोल दीजिए तो आएगा ten to power two k minus one. जब ब्रैकेट खोलोगे तो इसका मल्टीप्लाई वन से होगा ना, तो यही तो रहेगा केवल, और प्लस नाइन्टी नाइन के साथ आएगा ten to power two k minus one और प्लस वन, इसको एक साथ लिख दिया जाए, ठीक है। देखिए लिखते हैं एक साथ, तो हमने ten to power two k minus one plus one एक साथ लिख दिया और ये नाइन्टी नाइन वाला स्टेप अलग कर दिया। अभी आप ध्यान से देखिए ये क्या लिखा है, यही तो आपने एलेवन लैम्डा किया इक्वेशन टू में, ध्यान दीजिए इसके पहले जो आपने लिखा है, और plus ninety nine into ten to power two k minus one हमने यहाँ क्या किया है, यूजिंग इक्वेशन टू कर दिया है, है ना। अब देखो टू माना था कि वन माना था, देख लीजिएगा जो भी इक्वेशन हो, क्योंकि इसको वन हमने माना नहीं है, चेक कर लीजिएगा। यहाँ से इलेवन कॉमन हो जाएगा तो आएगा lambda plus nine into ten to power two k minus one. अब देखो ध्यान से, इलेवन के साथ ब्रैकेट में लिखा है कुछ लफड़ा, और ये भी कोई वैल्यू तो आएगी ना, कुछ भी रखोगे, कुछ अगड़म बगड़म तगड़म, कोई वन टू थ्री फोर फाइव पचास साठ सत्तर अस्सी कुछ आएगा ना, तो is also divisible by eleven, divisible by eleven. इसका मतलब क्या होता है, so P N is divisible by eleven, divisible by eleven for all the values of n, all the values of n, her value के लिए, n की हर वैल्यू के लिए ये होगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा मेरे हिसाब से, नोट कर।